प्रदेश के बेरोजगार युवाओं पर हो रहे अत्याचार एवम उनकी जाज मांगो को लेकर ना रुकूंगा ना जुकूंगा और ना डरूंगा आठ दिन से लगातार धर्ने पर बैठे दिगज बीज़िपी नेता और राज्यसभा सांसत की रोडी लाल मीना सांसत की रोडी के धर्णे को लगातार बीजीपी नयताओं और आमजन द्वारा मिल रहे जन समर्थन से घवराई गहलोज सरकार ने बाबा को गिरफतार करने के लिए धर्णा इसल पर भारी पुलीस बल भेजा वहीं पुलीस को देखकर धर्णा इसल पर मौजूद सेक्डो की रोडी समर्थक युवाओं ने नारिबाजी शुरू कर दी तो वहीं सांसत की रोडी लाल मिना ने कहा ना रुकूंगा ना जुकूंगा और ना ही डरूंगा सत्य और संघर्ष की राह पर चला हूँ और चलता रहूंगा पुलीस की गिरफतारी से डर कर भागने वाला नहीं हूँ मैं मुख्या जी हम तो पहले भी कई बार आंदुलन करते हुए जा चुके हैं जेल आज एक बार फिर प्रदेश के युमाओं की आवास की लड़ाई लड़ने की जुर्म में यदि आप मुझे जेल में डालना चाहते हैं तो नी संकोच डालिए लेकिन याद रखना अशोक गहलोजी वो वक्त दूर नहीं जब आपकी पार्टी को कोई पानी पिलाने वाला भी नहीं मिलेगा इससे पहले लगातान आठवे दिन किरोडी लाल मीना को समर्थन देने धर्णा इस्तर पर कई दिगजों का जमावडा लगा जिसमें प्रदेश अध्यक्ष, सतिश पुनिया, विधायक नर्पत सिंग राजवी, विधायक काली चरन सर्राफ, पुरु विधायक लक्ष्मी नाराण बैर्वा, भाजपा युवा मोर्चा की प्रदेश अध्यक्ष, हिमान्शु शर्मा, पुर्वु सांसद, राम भाजपा, स्टी मोर्ची की प्रदेश अध्यक्ष, जितेंद्र मिना समाज सहीत पहुंचे धर्णा इस्थल पर आपको हमारी रिपोर्ट कैसी लगी कॉमेंट करके जरूर बताएगा और हाँ, जल्द ही दपिके टाइम्स यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए